सर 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 क्या है यह सब्सक्राइब के बटन को दबा दो और गंटे को भी दबा दो ताकि वीडियो सबसे पहले देख सको अरे दबाऊना जल्दी वेल हेलो फ्रेंड्स यह है टैनोर डी और आप देख सकते हैं बॉक्स जो है काफी दिखने में सिंपल बहुत ही बेसिक है चीप सा लग रहा है बॉक्स तो काफी तो पैकिंग यहां पर इतनी इंप्रेसिव नहीं है और तीन जीवी बती जीवी का वेरेंट है यह बड़ी मु यहां पर इस फोन को हम बाहर निकाल लेंगे पैकिंग तो जैसे कि मैंने कहा बहुत ही बेसिक सी लग रही है तो फोन सबसे पहले उपर आपको दिख जाएगा यह भी बहुत ही पैकिंग जो है बेसिक है इसके पनी के अंदर यह फोन है यह थोड़ा सा यहां पर हमें सबसे उपर आपको यहां पर और इसके अलावा मिल जाता है एक 10-1D की क्विक साट गाइड आपको मिल जाएगी साथ ही में एक से मजट टूल यहां पर देखने को मिल जाएगा जो की बहुत ही बिसिक नीड्स हैं मिलती है और इसके अलावा यहां पर कुछ भी नहीं इस ब मिल जाता है आउटपुट फाइव वोल्ट और वन एंपियर का तो बैटरी इस फोन की जो है वह साड़े तीन हजार एमेज की जो की बहुत ही स्लो चार्ज होने वाली है और यह USB केबल इसकी क्वालिटी भी लग भग ठीक ठाक है तो दोस्तों इतने पैसे में इतना ही मिलता ह है और अगर आपको इसके इसमें कोई बॉक्स के अंदर बैक केस बैक कवर या कोई टैंपर लाग भी नहीं दिया गया है वो भी आपको अमेजोन से और करना पड़ेगा तो यहां पर आम इसे निकाल के देख लेते हैं इस फोन को जैसा कि मैंने बताया उपर को भी नॉमल टेंपरेजी स्क्रीन प्रटेक्शन भी नहीं दिया गया है जिसे आप बाद में निकाल सकें तो पॉली कॉबिनेट का यह बना है प्लास्टिक मटीरियल है उपर यह पावर ओन आफ का बटन है यह वाल्यूम रॉकर से अपन डाउन नीचे आपको मिल जाएगा माइकर उसक लेडी फ्लैश नीचे आपको स्पीकर गिल है मिल जाती है दोस्तों यहां पर इसको आपको निकाल के दिखा देते हैं सिम प्रेस की बहुत ही एवरेज प्लास्टिक की है तो ज्यादा कलाकारी ना करें नहीं तो यह तूट जाएगी तो दो सिम डलती है इसमें नैनो सिम व हम इसको ओन कर लेते हैं यह फून जो है क्राफ्ट्ट फोर अमज़न एक प्राग्प्रोग्राम है जिसमें एंपे अमज़न का काम है कर अफ़के प्रेय्ड को मीट कराना आपकी निया साथ आपके डिमाइड के साथ में तो इमज़न यहां पर सिर्फ फून बेच रहा है इ यहां पे आपको 32GB में से 30GB मिलती है जिसमें से 6-6GB यूज है तो आपको लगवाद को तेज चावविश जीबी जो है में यूज करने के लिए मिल जाएगी और रैम की बात करें तो 1.6GB आपको यहां फ्री मिलता है 3GB रैम के अंदर 3GB रैम में से 1.6GB फ्री है बाकी इसके अ 75,000 रूपे के अंदर इतना सब कुछ मिल रहा है तो बहुत ही बड़िया है तो यहां पर से अगर हम बात करें तो सबसे में ने कंसर मिसंग है और देख सकते हैं नायच घिल मैं है कि सीमसिय को यहां फिलाल नहीं कर रहा है बट हम देखेंगे इसको कि यह कितना सही है या कितना चल पाता है यह नहीं Magnetic sensor यहां पर काम कर रहा है एक्सलरो मीटर सेंसर यहां पर सजी से काम कर रहा है और एक और बड़ी चीज़ है यहां पे जैरो स्कूप सेंसर जो दे दिया गया है यह भी बहुत बड़ीा बात है इस फोन में आपको मिल जाता है जैरो स्कूप करने से फूल क्युल रहा है यहां पर प्रॉक्षमटी सैंसर काम कर रहा है तो अभी हम इसको वापस में वापस से देखेंगे टैनली के अंदर यहां पर क्या है दूस्टों कि जब आप करते हैं ऊपर स्क्रीन के उपर और वह भी तो स्कीजी आपने तच्छ होने से काम हो रहा है जो अपने फेस के पास लाएंगे कहीं अगर अगर टच्छ होगा ऊपर के साइड में उभी स्क्रीन के तो इस्प्ले ओफ हो जाएगा तिससे की extra कोई भी बटन नहीं दबेंगे तो यहां पर प्रोक्सिमेटी की संसर काम हो रहा है जो कि तो पीछे के साइड में देखिए इसके जो फिंगर्प्रिंट स्कानर है इसको टच किया अनलॉक किया यहां पर टच किया अनलॉक किया तो यानि कि इसका एवरेज है हमें अवरेज लगा जादा कोई खास कैमरा की इमेजे क्वालिटी यानिकल के नहीं आती है हाला कि आटो फोकस जो है वह बहुत ही अच्छे तरीक से यहां पर काम कर रहा है आप देख सकते हैं आटो फोकस यहां पर काम कर रहा है दोस्तों और लेकिन इमेज जो अगर हम आपको इसकी दिखा देवसे यहां पर वहीं जैसे कि मैंने कहा कि जादो कुछ खास नहीं है उपर आप देख सकते हैं सामने के कैमरे से लिए यह मेरी नॉर्मल लाइटिंग में फोटो है पांच के इसकी डेटेल बाफ करें गें तो दोस्तों नॉर्मन सी सेक्टिंग्स यहां पर मिल जाएंगी बेसिक सी जहां पर आप पिक्चर का साइज कर सकते हैं quality चेंज कर सकते हैं और साथ वाइड बैलेस एक्षूजर ृटियू जटम्धियों चीज़ झाल झाल झाल